लोग खपरे हैं निराधार हैं। वो भावना कभी सपने में आप सोच सकते हो कि इंद्रा जी का तीसरा बेटा कांग्रेस छोड़ सकता है। वो सोभाविक रूप से हम और आप सब उनको देख रहे हैं। कांग्रेस पार्टी की विचार धारा और सोनिया गांदी जी, राहूल गांदी जी, इंद्रा गांदी जी, राजू गांदी जी। सब के साथ एक परिवार जैसा वेवार, अपनत्व और भरोसे की भावना। अगर कहीं देखने को मिलती है तो इसी दो परिवारों के बीच उस केमिष्ठी को पूरे देश ने और हम सबने देखा है। साथियों, असी में जब पहली बार कमल नाज जी चुनाओ लड़े, तो इंद्रा जी ने आम सबा में ये भावना व्यक्त की कि ये मेरा तीसरा बेटा है, कमल नाज जी के लिए तीसरे बेटे की एक संग्यादी। उससे आगे बढ़कर इस पेतालिस साल की यात्रा में, राजमिती की यात्रा में कमल नाज जी की, पिछले साथ साल से वो मध्यप्रदेश की कांग्रेस पार्टी के मुख्या के तोर पे हम सब कांग्रेस के कारी करताओं के साथ कंधे से कंधा मिला कर, हर परिस्तिती में, अच्छे में और बुरे में पूरी द्रड़ता से कांग्रेस के विचार को आत्मसाथ करके विपक्ष की भूमी का निभाते हुए निड़ता से अपना कारी करते रहें कि सांतियों मुझे ग्या थे वो पल वो समय जब सिंधिया जी ने कांग्रेस पार्टी को ये सरकार गिराई थी तब भी कांग्रेस का एक एक कारी करता कमलनाजी के विचार और उनके नेतरुत के नीचे खड़ा था एक एक उस समय मेरे जैसे कई परिवार के साथ ही हर तरीके से कंधे से कंधा मिलाकर कमलनाजी के विचार को आत्मसाथ कर रहे अंतो गत्वा मैं आप सब से अन्रोत करना चाहता हूँ जो खबरे हैं निराधार है कोई किसी प्रकार की वो भावना कभी सपने में आप सोच सकते हो कि इंद्रा जी का तीसरा बेटा कांग्रेस छोड़ सकता है कभी सपने में भी ये विचार आ सकता है कि अभी दो महीने पहले जिनके नेत्रोत में हमने चुनाव लड़ाए कि कांग्रिस का कारी करता अपनी जान अड़ा कर उनको मुख्यमंत्री बनाने के लिए अपना सब कुछ निचावर करता रहा क्या उनको छोड़ने की बात कमला जी कर सकता कभी सपने में भी आप सोच सकते हैं कि जब सिंधिया जी जा रहे थे सरकार गिरा रहे थे तब हमारे जैसे लोग पुलिस के और उनके गुंडों के डंडे खा रहे थे में प्रस्तावित किया था और उसी के आधार अधार पर हम सब विधायकों ने भी ठिया था हमारे पूरे नेत्रोत ने एक साथ मिलके किया था और सर्व सम्मती से अशुक सिंग जी को राजसभा भेजा गिया और यही कारण है कि वो एक मात्र कांग्रेस के उम्मिदवार आप सब के बीच में तो मैं फिर से ये खबरे निराधार है और मैं मानता हूँ कांग्रेस का एक एक कारी करता जो विपक्स की भूमी का हमें निभाने को लेकर जनता का जनादेश मिला है उसमें द्रड़ता से लगेंगे बहुत जल्दी जो कांग्रेस पार्टी ने मिनिमम सपोर्ट प्राइज किसानों की लागू की है जो सपोर्ट प्राइज किसानों की भावना उनके अधिकार छेत्र में ग्यारेंटी के रूप में दी है मिनिमम सपोर्ट प्राइज एक ग्यारेंटी है इसकी भावना कांग्रेस पार्टी ने वेक्ट की है इसके कारिक्रम जारी हो रहा है और मैं मानता हूँ कि सभी परिवार के यहां उपस्तित, पत्रकार बंदूओं, जनलिस्ट भाईयों, आप सबको अन्रोधे की भरमित जानकारियों से बचे, थनिवाद. और में मेरी कमनलाची से आज वब बात हुई, कल रात को भी हुई, और जो मैं बाते आप से कर रहा हूँ, मैं मानता हूँ कि उस कांग्रेस के प्राचीन, निचार धारा के इतियास के मद्य नजर कर रहा हूँ, जिसको कमनलाची ने आत्म साथ किया था. धन्यवाद.